मैं Rajendra Singh Give Me Tree Trust से। आज हम बात करेंगे कि अरावली जो एरिया है उसमें किस तरीके के पेड़ हमें प्लांट करने चाहिए और हमें कौन-कौन से ट्री छोड़ने चाहिए। जैसे कि यहाँ पे जो ट्रीज़ हैं हमें मोस्टली है हिंस हुआ, करील हुआ और वाइल्ड करौंदा हुआ, इस तरीके की जो स्पीसीज़ है वो हमें छोड़ना चाहिए और अरावली के बहुत अच्छे ग्रोथ के लिए ये प्लांट ज़रूरी भी हैं। और हमें साथ में ये भी ध्यान देना चाहिए कि किस किस तरीके के प्लांट हमें प्लांटेड करने चाहिए। जैसे कि हमें पीपल करने चाहिए, रोंज करना चाहिए, खेजड़ी के ट्री करने चाहिए प्लांटेड और आपका लसोड़ा हुआ ये प्लांट इतने अच्छे हैं कि वो बहुत अच्छे से अरावली में ग्रो करते हैं। और बहुत सारी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी स्पीसीज़ भी हैं जो बहुत ज़्यादा हैं या ग्रो की हुई हैं, जैसे कि प्रोसोपी जूलीफ्लोरा। और यहाँ इंडिया में तीन स्पीसीज़ है, ये 52 परसेंट के करीब दिल्ली और एनसीआर में है। तो हमें, क्योंकि ये अपनी स्पीसीज़ को तो होने देती है, बाकी अदर स्पीसीज़ को ये नहीं होने देती है। और ये क्योंकि कोई ट्री 20 साल पुराना है और ये 10 साल पहले का है, तो ये ओवर ग्रो करता है, उसको ऊपर से कवर करके मंथ टू मंथ राइज इसको प्रेशराइज किया करते रहता है और उसको डेड कर देता है ये। तो इसी तरीके से जैसे कि यहाँ पे अरावली की जो रोकी है, रोकी इलाका है ये ज़्यादातर, इसमें पानी बहुत जल्दी सी रेनी सीज़न में रुकता नहीं है और नीचे फ़िल्टर होकर अंडरग्राउंड चला जाता है। तो ज़रूरी है कि हम ऐसे प्लांट करें जो यहाँ पे सर्वाइव कर सके, जिनको कम पानी की ज़रूरत होती है। इस तरीके के प्लांटेड करना बहुत ज़रूरी है यहाँ ट्रीज़। और एग्ज़ाम्पल के तौर पे अभी हम देखेंगे कुछ ट्रीज़ देखेंगे, जैसे नीम भी बहुत अच्छा चलता है यहाँ पे, नीम हुआ, बहेड़ा हुआ, इस तरीके के, क्योंकि एनिमल्स ऐसे ट्री भी हमें प्लांट करने चाहिए जो यहाँ पे वाइल्ड है, उनको भी सपोर्ट करे। और सपोर्ट करने के लसोड़ा, जैसे लसोड़ा है जो मंकी यहाँ पे है, मंकी फीडिंग कॉलोनियों में जाता है तो कॉलोनियों में नहीं जा पाएंगे, तो ऐसे ट्री हम यहाँ प्लांटेड करेंगे तो वो अपने जंगल में वापस यहीं पे उनको फीडिंग वाले फ्रूट्स वाले प्लांट मिल जाएंगे। सहतूत हुआ, वो भी बहुत अच्छा चलता है ऐसी जगहों में। तो इस तरीके के हम प्लांट कर सकते हैं।